नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साथ और आठ मार्च मकर रासी के महारासी फलके बारे में दोस्तों करमों के दाता भगवान सरी देव ने भेजा है आपके लिए एक गुप्त संदीश जिहां दोस्तों आने वाले दो दिनों के अंदर आप सभी के जीवन काल पर होने वाले हैं बहुती महतपुन बदलाव जिन्हें सुनेंगे ते दोस्तों आपके भी होस उड़ परन्तु दोस्तों हम आप सभी को बता दें की जब आप इनके बारे में आप सुनेंगे तो दोस्तों खुसियों के आशू पूरे परिवार बहाएंगे जिहां दोस्तों परन्तु दोस्तों हम आप सभी को बता दें की भगवान सनेदेब कर्म के दाता है तो दोस्तों यह सम आपको आने वाले दो दिनों तक आप सभी को कौन-कौन से बातों का ध्यान रखना पहुती ज़्यादा जरूरी है इस बीडियो में बात करेंगे साथी बात करेंगे कि भागवान सनिदेप का या पत्र आप सभी के जीवन काल में आपको कौन से संकेत कर रही है कौन-कौन से बड़ खुस खबरिया आने वाले दो दिनों के अंदर आपको मिलने वाले हैं जिहां दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आज की इस वीडियो में हम जो बात बताने वाले हैं दोस्तों इन्हें भूल कर भी मिशना करें क्योंकि दोस्तों यह आपके करमों का फ़ल है जो कि दोस्तों इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं जहां दोस्तों आपको बता दें कि इस वीडियो में हम जो जानकारी देने वाले हैं अगर आप इन्हें सून लेंगे तो दोस् जिनसे दोस्तों आप सभी का जीवन पूरी तरह बदल जाएगा जहां दोस्तों इसलिए दोस्तों आज इस वीडियो को आप बिलकुल ही मिशना करें और सुरू से आन तक जरूर देखिएगा क्योंकि दोस्तों आप सभी को बता दें कि यह समय अंतराल में जब भी आपको इतने बड़े रकम बड़े उपलब्धी आपको मिलने वाले हैं तो दोस्तों इसलिए में आपको भी अपने जीवन काल में चार बड़े विशेस बातों को ध्यान रखना बहुती जरूरी है जहां दोस्तों क्योंकि दोस्तों यही चार बाते हैं जो कि दोस्तों आपको अपने जीवन काल में आगे नहीं बलकी पीछे की और जा रही है और दोस्तों इने के चलते आपके जीवन काल में लगातार परिशानिया चल रही है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जो बात बताने वाले हैं दोस्तों आप इन्हें बिलकुली पर आप सभी को प्राप्त होगी और जीवनकाल की सारी संकटें आपके समाप्त हो जाएंगे जहां दोस्तों तो आई दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं दोस्तों आप सभी को बता दें कि अब आपके जीवनकाल में आपके कुंडिली में बड़े गरहों का मिलन सार हो चुका है जिनके कारण दोस्तों धन लक्ष्मी यूग गज केसिरी यूग नाम के बड़े यूग बनने वाले है समय आपको जबन प्रक्तावूं की प्राप्ती होगी। बहुति बड़े कामियाबी आपको मिलने वाली है। दोस्तों आपको बतादें की अब आपके जीवन काल से सभी परेसानिया ख़त्म होने वाले हैं। जहां दोस्तों आपको बता दें कि यह समय मंगल बूद और गुरू की जो इस्ति बनने वाले हैं आपके कुंडली के लिए भगवान का बर्दान ही साबित होगा जहां दोस्तों और यह बर्दान आपके पूरे जीवन को बदलने वाला साबित होगा दोस्तों एक परकार से कहें कि यह बर्दान आपके करमों का ही फल है आपके पिछले समय में आपने जीवन काल में लगातार दुख जहल रहे हैं परेसानी जहल रहे हैं और तमाम परकार की मुसीवतों को जहलते हुए अपने कारियों पर डट के खड़े रहे हैं दोस्तों इनी की बज़ा से भगवान सनिदेब जो कर्म के देपता हैं दोस्तों आपके कर्मा को देख कर ही आपको बहुत ही बड़े खुश खबरी देने वाले हैं। दोस्तों या समय वो भी समाप्त होने वाला है क्योंकि दोस्तों धन लक्षमी योग के कारण दोस्तों आप सभी के जीवन काल में सभी परिशनियां खत्म होने वाले हैं। दोस्तों दोस्तों साथी दोस्तों बात करें कि भगवान सनिदेप के आसिरवात से और जो ग्रहों की बदलती चाल है आने वाले दो दिनों के अंदर आपको कौन-कौन शे बड़े लाब देने वाले हैं। इनकीन छेतरों में आपको कार करने से लाब की प्राप्ती होगी और भगवान सनिदेप के आसिरवात से आपके घर के माहौल में परिवारिक जीवन में परते एक छेतर में क्या-क्या सुधार होंगे। सभी की जानकारी बहुती गहरी तरीके से ग्रह गोचर पर निर्मित है। नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें साथे बेल आइकन को प्रेस करके औल पर स्लेट कर दें। को अपना संदेश भेजा कि वे उसकी मदद करे। यह परशारन एक नास्तिक घमंडी और एहंकारी उद्योग पती ने सुना। और उसने सोचा कि क्यों ना इस महिला के साथ कुछ ऐसा मचा किया जाए कि उसकी स्री कृष्ण के परती आस्था डगमगा जाए। उसने अपने सेकेटरी को कहा वा धेर सारा खाना और महिने भर का राशन उसके घर पर दे कर आए। और वह जब महिला पूछे कि किसने भेजा है तो कह देना कि सेतान ने भेजा है। जैसे ही महिला के पास सामान पहुचा पहले तो उसके परिवार ने त्रिप्त होकर भोजन किया। फिर वह श्चारा राशन आलमारी में रखने लगी। जब महिला ने कुछा नहीं कि यह आदेश देता है तो सेतानों को भी आदेश का पालन करना पड़ता है। जिहां दोस्तों अगर आप हमारे इन बातों से शामत हैं। यह समय आप करने वाले हैं। बात करते हैं पूरे विश्चार सी। दोस्तों यह दो दिनों का जिश्चा में होगा। सनिदेव के आशिरवात से आपके लिए बहुती भागोई देश में शावित होंगे। दिन के पहले ही दिन से बहुती अनुकुल ग्रिशिती रहेगी। अपनी काबलियत को शावित करने का मोका मिलेगा। इसे कोई उर्चा मेहशुष होगी। गर परिवार्त था वैपसा में उचीत समानजस बना रहेगा। ग्रिशिती बहुती अनुकुल बनी हुए है। अपने योजना को कारूर्प देने का उचीत समय है। आपको अपने सिदस्यों का आशिरुवाद वत सहयोग भी आपके लिए भागरदय सावित होगा। दोस्तों कोई विकार करते समय दिल के वज़ा दिमाग से काम लें। प्रैक्टिकल होने से आप अपने कारे को परती जादा अच्छी तरह निर्न ले पाएंगे। विध्यार्तियों को भ शादधानियां भी देख कर चलनी होगी। आलस की वज़े से आपके कुछ बंते बंते काम रूप भी सकते हैं। अपने काम्यों को सुधारने की कोशिश करें तथा अपने शारिक छमता को मजबूत रखें। अपने लक्ष को हासिल करने के लिए जवरदस्त मेहनत की ज़र है क्योंकि जरा सी लपारवे नुकसान दे सकती है। वैबसाइक छेतर में यह समय गिर्शती बहुती अनुकुल है इसका सद्विप्यूग करें। नुक्री पैसलों के लिए अस्थान परिवर्तन समंदे भी योग बन रहे हैं। बिजनिस में अपने नया काम शुरू किया है तो रुकावटें आ सकती है। हिमत नहारें जल्दी हालाद अनुकुल हो जाएगी। अनुवे लोगों का मार दर्सन आपके लिए मददगार रहेगा। साथे साथ ध्यान रखें कि दोस्तों दूसरों की बातों में ना आकर अपने काम से ही मतलब रखें। अन्य था बा आएगा। प्रेम संबन्द में प्रगड़ता आएगी और भावनातन अजदेखियां भी बढ़ेगी। वह जीवन में उचित ताल मिल रहेगा। यूँ आवर की दोस्ती प्रेम संबन्द में बदल सकती है। दोस्तों आपके स्वास्ते के बारें बात करें तो गैस और एस चाला कापडा किसी गरीब को दान दें। और इनके साथ साथ दोस्तों काले कुट्तों को सरसों तेल लगी हुई रोटी देने से सनेदेब प्रशन होते हैं और उनके सभी गरह दूर होते हैं। सच्जी दिल से कमेंट बोक्स में जाए सनेदेब जड़ो लिखें और वीडि आता भगवान सरीदेव ने हैं